नमस्कार दोस्तों, सिक्स सेंस के सभी दर्शकों का एक हूश उड़ा देने वाले वीडियो में हारदिक स्वागत है शादी हमारे जीवन का महतोपूर्ण हिस्सा होती है कोई इसे बहुत जरूरी समझता है तो कोई से दूर रहना ही बहुत दर मानता है आमतार पर आपने शादी एक लड़की और एक लड़के के बीच होती हुई देखी होगी क्या कभी किसी लड़की और किसी जानवर की शादी के बारे में सुना है दुनिया में कुछ ऐसी शादी के जोड़े भी मौजूद हैं जो शायद आपको हैरानियों में डालेंगे तो चलिए जानते हैं दुनिया के 9 सबसे अनोखे जोड़ों के बारे में लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अगर नए दर्शक हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरू कर ले नमबर 9 मार्टिन वेन ब्यूरेन और हैना हैनिंग स्वान मार्टिन ब्यूरेन अपने दानवी शरीर के कारण बेहत प्रसिद्ध है गुडनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के अनुसार इनके लंबाई 7 फिट 7.5 इंच थी और उनका वजन 149 किलो था दोस्तों जो भी भारती है गुडनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में शामिल है हमने उन पर भी एक वीडियो बनाया जो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं शायदी आप विश्वास करोगी कि मार्टिन ने अपनी ही जितनी लंबी लड़की से शादी की जी हाँ इन्होंने एना हैनिंग स्वान से शादी की जिनकी लंबाई 7.5 इंच थी इनकी शादी इतिहास के सबसे अनुखी शादियों में शामिल है और हाँ ये दुनिया के सबसे लंबा जोड़ा भी है अब आप सूच रहे होंगे कि इनके बच्चों की लंबाई भी असाधारन होगी जी नहीं इनकी लंबाई का इनके बच्चों पर कोई असर नहीं पड़ा और एना ने साधारन बच्चों को ही जन दिया कानونी त học पर शादी के लिए लड़के और लड़की की उम्र कम से कम 18 साल से ज्यादा होनी चाहिए शादी में उम्र का एक महत्वपूर्ण स्थान होता है ज्यादातर लोग ही मांते हैं कि शादी के वदर बराबर उम्र के लोगों में होनी चाहिए पर किया आप ऐसे जोड़े के बारे में जानना चाहोगी जिनकी उम्र का अंतर एक या दू साल नहीं बलकि 95 साल का है अहमद मुहमद डूर अब 112 साल का है और उन्होंने 17 साल की लड़की सफिया अब्दुल्ला से शादी की है शादी के समय डूर की 5 पतनिया और 13 बच्चे थे जिन में से 3 पतनिया मर चुकी है अहमद मुहमद डूर दूर दूर के सबसे बूड़े इंसानों में से एक है और एक से ज़दा बीवियों वाले भी सफिया ने अपने से 95 साल बड़े आदमी से शादी क्यों की ये कोई नहीं जानता दूस्तो दुनिया में एक नाम के कई विक्ति हो सकते हैं और ये एक साधारान सी बात है आपके आसबास भी ऐसे लोग होंगे जिनके एक ही नाम होंगे पर क्या आप ऐसे पती पतनी के वारे में जानते हैं जिनका पूरा नाम ही की हो आपको ये बड़ा जीब लगेगा लेकिन श्री कैली हिंडल ब्रैंड ने जिससे शादी की उसका नाम भी कैली हिडल ब्रैंड ही था यान इस जोड़े में पती और पतनी दोनों का नाम एक है और श्री केली हिडल ब्रैंड और टेकसास के रहने वाले हैं और उनकी मलाकात फ्लोरिडा की श्रीमती केली हिडल ब्रैंड इससे फ्येस्बुक पर हुई कुछ मेंनों की बाच्चित के बाद दोनों में प्यार हुआ और श्री केली हिडल ब्रैंड ने श्रीमती केली हिडल ब्रैंड से शादी के इच्छा जाहर की और फिर दोनों ने शादी कर ली ये दुनिया के ऐसे पती पतनी है जिनका पूरा नाम एक है कहा जाता है कि भगवान सभी के लिए एक जीवन साथ ही बनाता है इस बात का एक सटीक उधारन है ये दोनों एंटन क्राफ्ट जोकी केवल 4 फिट लंब है इनकी शादी एक 6 फिट 3 इंच लंबी लड़की से हुई एंटन क्राफ्ट एक मशूर वेट लिफटर है जो अपने शरीर से चार गुना जादा वज़न उठा सकते हैं ये अपनी श्रेणी में सबसे ताकतवर आदमियों में से हैं उनकी पत्नी चाइना बेल दरसल एक लड़के गरूप में जन्मी थी जो कि बाद में महिला में परवर्दित हो गई अब आप समझी सकते हैं कि इन दोनों की शादी इतनी आसानी से कैसे होगी दोनों ही असाधारन थे और उन्होंने इसी लिए एक दूसरे से शादी की ये जोड़ा दुनिया के सबसे दुरलब दमपतियों में से एक है अभी हमने ऐसे जोड़े के बारे में तो जाना जिनकी उमर का अंतर ज्यादा था काईल जोन्स जो की मारजोरी एमसी कूल से प्यार करती है मारजोरी काईल से 60 साल बड़ी है और इनके बारे में सबसे अजीब बात ही है कि मारजोरी काईल्स की असली दादी है काईल का अपनी दादी मा के साथ शारेडिक संबंद है जी हाँ आपने सही सुना काईल से अपनी दादी मा के साथ शारेडिक संबंद रखते हैं ये दुनिया के सबसे अजीबो गरीब जोडों में से एक है शायद ही दुनिया में कोई ऐसे रिष्टे से जुड़ा होगा काईल्स और मारजोरी ने ऐसा क्यों किया ये कोई नहीं जानता अगर ये जोड़ा आपको विज़ित्र लगाओ तो वीडियो को लाइक कर दे कभी-कभी लोगों के एक से ज़यदा सम्मंद भी होते हैं किसी कारण हमें पहले साथी से अलग होना पड़ता है और फिर हम किसी दूसरे रिष्टे से जुड़ जाते हैं ऐसे में लोग अपने अतीद को भूल कर अपने वरतमान में जीने लगते हैं पर इस बात को नकारते हुए मारिया बुद्सकी ने एक ऐसा कदम उठाया जिसने सभी को हैरान कर दिया दरसल वे अपने पहले प्रेमी पीटर से अलग नहीं रह सकती थी और नहीं अपने पती पॉल के बिना इसलिए इन्होंने दोनों से वेवारिक और शारेरी रिष्टा रखने का फैसला कर लिया ये तीनों अब एक ही साथ रहते हैं ये दुनिया का एका नोखा जूड़ा है अब ये रिष्टा कब तक चल पाएगा ये कहना मुश्किल है पर अभी तक सब खुशी से रह रहे हैं जूड़ीर ब्रगेर डासिलवा और एक कामाल की जूड़ी है ऐसे पति-पतिनी शायदी कहीं देखने को मिलेंगे आपको बता दें कि ये जोड़ी दुनिया की सबसे कम लंबाई वाली जोड़ी है डगलस का जन्म 21 सितंबर 1971 को हुआ और कलाइडिया का जन्म 6 सितंबर 1972 को इन दोनों की लंबाई जानकर आप हैरान हो जाओगे डगलस की लंबाई 90 सेंटिमेटर है और कलाइडिया की 93 सेंटिमेटर इनकी इस कम लंबाई की वज़े से दोनों ही में समानता हैं थी और इसलिए दोनों ने एक दूसरे से शादी करना पसंद किया जब इनोंने 27 एक्टूबर 1983 में शादी की तो इन दोनों की मिलकर कुल लंबाई 27 फिट से भी कम है इस जोड़ी की खासियत भी आपको हैरत में डालेगी यह दुनिया के सबसे दुरलव जोड़ों में से एक है कि इनोंने अपने पूरे शरीर पर टैटू बन वा लिए दोनों की शादी करने पर ये दुनिया में फ्रसिद्ध हुए विक्टर के 90 प्रतिशे शरीर पर टैटू बने और गब्रेला का 65 प्रतिशे शरीर टैटू से घिरा हुआ है इनके जोड़े वाकई में किसी अजूबे से कम नहीं है अब आपको उस जोड़े के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका आपको बेसबरी से इंतसार था इस जोड़े को दुनिया का सबसे अनोखा और वेचितर जोड़ा कहें तो कुछ गलत नहीं होगा इससे जोड़े की वेचितर वाथ ये है कि इसमें एक महिला ने एक कुट्टे से शादी किये जीहां अपने सही सुना अमांडा रोजर्स ने अपने एक पालतु कुट्टे से शादी किये इन्होंने पहले एक अमेरिकी आदमी से शादी किये लेकिन उनका विवा असफल रहा वेस इतनी परिशान हुई कि उन्होंने एक अमांवे जीवन साथी चुनने का फैसला किया उनके इस फैसले नहीं दुनिया में उन्हें पर सिद्ध दिला दी वे अपने पती से बेहत खुश है और उनका ये फैसला कितना सही है या आप हमें comment box में बताईए तो दूस्तों आज की वीडियो में बस इतना आई आपको सबसे अनोकी और विचित्र जोड़ी कौन सी लगी आप हमें comment में बताईए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे ही रोचक वीडियोज देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर बदा बात दे जिससे आप देख सके हमारी नई वीडियोज सबसे पहले धन्यवाद